दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। काइंडली आप लोग पेशेंस रख के सुनिए और ध्यान से देखिएगा। ये वीडियो बहुत ही फेमस रोजारियन, बहुत बड़े रोजारियन हैं, काफ़ी लंबी समय से ये रोज़ फ्लावर प्लांट के ऊपर काम करते आए हैं और अभी भी कर रहे हैं। बहुत ही फेमस अतिन बसु सर, अगर आप सुन रहे होंगे मेरे बात तो आपको शत शत नमन करते हैं सर। आपसे प्रेरित होके, यानी कि अतिन बसु सर से प्रेरित होके आज मैं एक mix fertilizer यानी कि NPK 15 15 30, NPK 15 15 30 आप लोगों को शेयर करूंगा। एक mix fertilizer तैयार किया है। अतिन बसु सर ने कहा है हाइफा कंपनी की 15 15 30 यानी कि NPK 15 15 30 और NPK 17 10 27 यानी कि NPK 15 15 30 और NPK 17 10 27, ये दो फर्टिलाइज़र प्रूनिंग के बाद आप अगर यूज करेंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट में बहुत ही ज़्यादा ब्लूमिंग होंगे। लेकिन मैंने देखा है एक चीज़ कि हाइफा कंपनी की 15 15 30 या 17 10 27 मार्केट में बहुत ही रेयर अवेलेबल है और शॉर्टेज बहुत ज़्यादा है। तो बहुत दोस्तों ने बहुत ट्राई किया है और आप लोग भी ट्राई करते रहते हो और आप लोगों को नहीं मिल पाते हैं। तो वो कंडीशन में मैं एक mix fertilizer आप लोगों को आज मैं डेडिकेट करूंगा। बहुत मेहनत करके मैंने तैयार किया है। ये फर्टिलाइज़र आप अगर यूज करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेंगे, ह्यूज क्वांटिटी में ब्लूमिंग होंगे। आज मैं आप लोगों को शेयर करूंगा NPK 15 15 30। इसके बाद एक बार मैं शेयर करूंगा NPK 17 10 27। प्रूनिंग के बाद सबसे पहले हमको चाहिए पड़ते हैं 15 15 30। आप अगर NPK 15 15 30 यूज करेंगे तो आप कैसे तैयार करेंगे 15 15 30? Special rose mix fertilizer green garden ने ये कैलकुलेशन करके इसको तैयार किया है। चलिए हम देखते हैं कैसे तैयार किया जाए। तो हमारे पास एक वेट मशीन होना चाहिए। देखिए मेरे पास एक वेट मशीन है, काफ़ी लंबी समय से है, ये मैंने जीरो पे लेकर आए हैं। और इसके बाद एक कंटेनर हम रखेंगे इसमें। ये देखिए एक कंटेनर है जिसका वेट है 45 ग्राम। इस जगह पर बटन है ट्रेस का, ये ट्रेस कर देंगे तो जीरो पे आ जाएगा। इट मीन्स अभी ये हो गया जीरो। अभी इसमें जो मिलाना है हमको वो है ammonium sulphate. Ammonium sulphate हम देंगे 34 ग्राम। ये मेरे पास ammonium sulphate है, ये 34 ग्राम देंगे हम।
ये बहुत ज़्यादा हो गया, कुछ हम इसमें से कम कर लेंगे। ध्यान रखिएगा आप लोगों को मेजरमेंट बिल्कुल करेक्ट करना है, कम या ज़्यादा करेंगे तो रेशियो जो होगा वो रेशियो नहीं आएगा। ammonium sulphate हमने 34 ग्राम ले लिए हैं। देखिए इसके बाद हमको ट्रेस करना है, यानी कि जीरो पे लेकर आना है। ये देखिए जीरो पे लेकर आए हैं। इसके बाद हम मिलाएंगे single super phosphate. ये देखिए मेरे पास single super phosphate powder में है। single super phosphate 94 ग्राम मिलाना है हमको। कितना मिलाना है? 94 ग्राम। तो यहाँ से हम 94 ग्राम ले लेंगे। ये देखिए 94 ग्राम हो गया single super phosphate यानी कि एसएसपी। इसके बाद हमको लेना है NPK तेरह जीरो पैंतालीस। इसको फिर से हम ट्रेस कर देते हैं और जीरो पे आ जाएगा। ये देखिए NPK तेरह जीरो पैंतालीस हमको लेना है 60.5 ग्राम। NPK तेरह जीरो पैंतालीस, ये देखिए मेरे पास NPK तेरह जीरो पैंतालीस है, ये हम लेंगे 60.5 ग्राम। ये देखिए 61 ग्राम हुआ है, तो हम यहाँ से हल्का सा कम कर लेंगे क्योंकि ये आधा ग्राम का मेजरमेंट नहीं करते हैं। ये 59 हुआ है, ये 60 हुआ है, 61 नहीं होना चाहिए, ये 60.5 ग्राम ऑलमोस्ट हो गया। आप 60 ग्राम लीजिए, चल जाएगा, नो प्रॉब्लम। इसके बाद हम फिर से ट्रेस करेंगे, जीरो पे आ गया। इसके बाद हमको लेना है मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रेंट। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रेंट हमको लेना है 29 ग्राम। ये देखिए मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रेंट है मेरे पास। आपके पास जो भी मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रेंट होगा आप ले सकते हो। आप ये देखिए agromin max मिलाइए, ये कुछ सस्ते हैं और रिजल्ट बहुत अच्छा है। एरियस कंपनी की है, ये देखिए एरियस एग्रो लिमिटेड, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, मैं भी यूज करता हूँ। 29 ग्राम इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए 29 ग्राम हो चुके हैं, 29 ग्राम हो चुके हैं। इसके बाद हम ट्रेस कर देंगे। इसके बाद हमको जो मिलाना है NPK जीरो जीरो पचास, NPK जीरो जीरो पचास। ये देखिए पोटाशियम सल्फेट NPK जीरो जीरो पचास, ये कितना मिलाना है? ओनली 6 ग्राम, ज़्यादा नहीं है, ओनली 6 ग्राम। ये 3 ग्राम हो चुके हैं।
ये सिक्स ग्राम हो चुके हैं। इसके बाद हम ट्रेस कर देंगे। NPK जीरो जीरो पचास हो चुके हैं। इसके बाद हमको मिलाना है कैल्शियम सल्फेट। कैल्शियम सल्फेट हम देंगे। मेरे पास कैल्शियम सल्फेट है, ये देखिए। और कैल्शियम सल्फेट हमको आठ ग्राम क्वांटिटी में मिलाना है। ये पाँच ग्राम हो चुके हैं, आठ ग्राम हो चुके हैं। देखिए कैल्शियम सल्फेट। कैल्शियम सल्फेट के बाद हमको मिलाना है जिंक सल्फेट। इसको हम जीरो पे कर देते हैं। इसके बाद जिंक सल्फेट, ये मेरे पास जिंक सल्फेट है और मैं यूज़ करता हूँ इफको कंपनी की, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। जिंक सल्फेट हमको मिलाना है आठ gram. Calcium sulphate, zinc sulphate equal quantity में। ये देखिए जीरो पे है, आप आठ ग्राम हम मिला देंगे। ये देखिए आठ ग्राम हो चुके हैं। इसके बाद हम फिर से ट्रेस करके जीरो पे लेकर आएंगे। इसके बाद हमको मिलाना है M G S O four ninety gram, यानी कि magnesium sulphate. ये देखिए मेरे पास magnesium sulphate बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है, ये मैं यूज करता हूँ। नाइन्टी ग्राम मिलाना है। देखिए जीरो पे है, सेवेंटी फोर हो चुके हैं, नाइन्टी ग्राम हमको मिलाना है, एटी सिक्स, ये देखिए नाइन्टी ग्राम हो चुके हैं। इसको भी हम ट्रेस कर देते हैं। ये हो चुके हैं। हमने अभी आठ प्रकार की चीज़ें इसमें मिलाए हैं। इसकी अभी हम वजन देख लेते कितना है, तीन सौ चौहत्तर ग्राम हुआ है। हमारे जो फर्टिलाइज़र है ये फर्टिलाइज़र बनेंगे तीन सौ उनतीस ग्राम या तीन सौ उनतीस पॉइंट फाइव ग्राम, ध्यान रखिएगा। बाकी जो वेट है ये कंटेनर का वेट है। आप इसको बहुत अच्छा से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारे फर्टिलाइज़र मिक्स हो चुके हैं, बिल्कुल रेडी हो चुके हैं यूज करने के लिए। आप कुछ बात मैं आप लोगों को और बता देता हूँ, ये फर्टिलाइज़र के साथ अभी कैल्शियम सल्फेट क्यों मिलाया गया है, क्योंकि प्रूनिंग के बाद जो भी नोड्स एक्टिव होने के बाद हमारे जो ब्रांचेस आएंगे, इस ब्रांचेस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, मजबूती देने के लिए कैल्शियम की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगा। इसलिए हमने इसके साथ कैल्शियम सल्फेट ऐड कर दिया है और आपको बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट मिलने वाला है। ये फर्टिलाइज़र आप आपके घर पर बनाइए और बेधड़क यूज़ करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
आप लोगों को पता है NPK सत्रह नौ चौंतीस मेरा पहले से ही है, Green Garden ने डेवलप किया है, आप लोगों ने यूज़ किया है हिबिस्कस के ऊपर, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। ऐसे करके आप ये फर्टिलाइज़र को यूज़ करें। बहुत जल्द आप लोगों को मैं शेयर करने वाला हूँ सत्रह दस सत्ताईस, ताकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी ना हो। दोस्तों और एक बात मैं कहना चाहूँगा, कोई कोई दोस्त क्वेश्चन करते हैं सर कैसे बनाया है, क्या किया है, पूरा डिटेल्स तो नहीं बताया जा सकता। single super phosphate में 16 परसेंट फास्फोरस है, 16 परसेंट हमने काउंट किया है। किसी किसी ammonium sulphate के अंदर 21.5 परसेंट नाइट्रोजन होता है, मैंने इसको काउंट किया है 21 परसेंट, किसी किसी में 21 परसेंट नाइट्रोजन होता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। इसकी रेशियो हमने लेके ही फर्टिलाइज़र तैयार किए हैं और ये फर्टिलाइज़र आप लोगों को बहुत ही अच्छा हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों कोई भी कमेंट्स है आप लोग कमेंट्स बॉक्स में आके कमेंट्स कीजिए, आप लोगों को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए। अगर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपकी नियरेस्ट डियरेस्ट सब तक ये वीडियो पहुँचे और वो भी बनाए अपना घर पे और ये फर्टिलाइज़र को यूज़ करें। लास्ट में मैं और एक बात कहना चाहूँगा, इनकेस अगर आपने ये फर्टिलाइज़र नहीं बनाया है और मिस्टर अतिन बसु सर का कहना अनुसार आपने अगर हाइफा कंपनी की पंद्रह पंद्रह तीस और सत्रह दस सत्ताईस परचेस किया है तो काइंडली आप हाइफा कंपनी की फर्टिलाइज़र ही यूज़ करें, ध्यान रखिएगा। फिर से आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद फुल वीडियो देखने के लिए।